तो हलो मेरे भाई लोग कैसे हो उमीध है मस होंगे खुश होंगे हम लोटाया है अपनी नई वीडियो के साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल क्रिकेट सुछना में तो आज का टॉपिक है क्या फिर से होगा विराट और इंडरसन का आमना सामना क्या विराट को लिए आप सबसे पहले पहुचेगी तो सुरू करते हैं लेस गो क्या विराट को लिए कारण रिटायर्मेंट में देरी कर रहे हैं जेमस इंडरसन जानते हैं पूरा वाक्या इंगलेंड के अनुभवी तेज गिंदबाद जेमस इंडरसन ने अंतराश्ची क्रिकेट में अपने भविश्च के बारें बात की और साथ ही बताया कि भारती बल्ले पाज विराट के खिलाफ दोबारा गेंदबाजी वो करना चाहते हैं आपको बता दे जेमस इंडरसन इस महीने की सुरुवात में ही भारत के खिलाफ खेले गया पुनर निधारी पांचवे टेस्ट मैच में इंगलेंड के लिए आखरी बार एक्शन में नजर आया जो माना जा रहा था कि यह विराट और एंडरसन का आखरी आमना सामना हो सकता है बर्मिंगा में उन्होंने पहली पारी में पांच विकेट भी लिये और दूसरी पारी में एक विकेट लेकर इंगलेंड टीम को पु तरह से आश्वस नहीं है उन्होंने कहा कि इस्टार भारती बल्लेबाच का फिर से सामना करने के लिए अगले दौरे तक सन्यास को रोक सकते हैं एंडरसन और कोहली के बीच मैदान पर फैंस को कुछ भैंकर लड़ाई देखने को जरूर मिली और इंगलेंड के इस दिगज पुरो भारती कप्तान को अब तक साथ बार आउट कर चुका है जेमस इंडरसन ने सोनी स्पोर्ट नेटवर के सो एक्स्ट्रेइनिंग पर कहा मैं ये नहीं जानता कि मुम्किन होने वाला है या नहीं लेकिन फिर भी मैं विराट को लिए खिलाव गेंदबाजी करना जरू पर आउट किया गया अगले ICC फ्यूचर टूर्स प्रोग्राम के अंती मसाओदे के अनुसार भारत 2024 की सुरुवात इंग्लेंड की खिलाब 5 मैचों की घरिलू टेस्ट सीरिज खेलेगा जिसका इंतजार एंडरसन अभी से कर रहे हैं कयास लगाया जा रहा है कि एंडरसन 2024 2024 तक सन्यास ना लेने का सोज भी नहीं रहे हैं और ये हम क्रिकेट फैंस के लिए बहुत अच्छी खबार है हम इन दोनों दिगजों को आमने सामने देखना जरूर पसंद करेंगे आपको क्या लगता है दोस्तों जेमस अंडरसन का या वीचार क्या सही है अपनी रहा कमें कर दोते हैं